LIC पॉलिसी लेने के बाद अगर आप पॉलिसी को बंद कराना चाहें तो इसके लिए पॉलिसी को सरेंडर कराना होता है। किसी पॉलिसी को तभी सरेंडर किया जा सकता है जब उस प्लान में सरेंडर की सुविधा दी गई हो और कम से कम दो वर्ष तक प्रीमियम का भुगतान किया जा चुका हो। परंतु यदि पॉलिसी 1 फरवरी 2020 से पहले ली गई हो तो कम से कम तीन वर्ष तक प्रीमियम भुगतान करने के बाद ही उस पॉलिसी को सरेंडर किया जा सकता है। सरेंडर करने पर पेड प्रीमियम का बहुत बड़ा हिस्सा कई तरह के चार्जेज जैसे कि रिस्क कवर, स्टैम्प ड्यूटी और मेडिकल टेस्ट चार्जेज इत्यादि के रूप में काटकर बाकी राशि 15 वर्किंग डेज के अंदर पॉलिसी होल्डर के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। इसी तरह के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।